नमस्कार दोस्तों, मैं आज एक बहुत इम्पोर्टेंट बात पे बात करने आया है, एजुकेशन पे बात करने आया। इस lockdown के घड़ी में एजुकेशन, जितने भी एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स है, कोचिंग है, स्कूल है, कॉलेजेस है, यूनिवर्सिटी, वो सभी बंद हैं और सरकार इस पे कोई डिसीजन नहीं ले रही है। कब खुलेगा, क्या होगा, उसका कुछ डिसीजन नहीं लिया जा रहा है। अभी तक ये भी नहीं पता है कि स्कूल कब खुलेगा। हम बात कर रहे हैं प्राइवेट स्कूल के और सरकारी स्कूल के कंपेयर करेंगे। प्राइवेट स्कूल में माने तो ऑनलाइन क्लास चल रहा है, लेकिन उसमें भी बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं क्योंकि उसमें समझ में नहीं आ रहा है। क्योंकि हम सभी बच्चे को ऑफलाइन पढ़ने की आदत है। ऑनलाइन में क्या है कि जो तेज़ बच्चे हैं वो तो ठीक है, वो तो सवाल जवाब कर ले रहे हैं टीचर से और पूछ ले रहे हैं और ख़ुद समझ ले रहे हैं। लेकिन बात आती है वो डल स्टूडेंट और एवरेज स्टूडेंट की। डल स्टूडेंट नहीं पूछ पा रहा है उसमें कि अगर कोई सवाल पूछे और सर हमको रिप्लाई फिर कोई सवाल पूछ दिए तो हम नहीं जवाब दे पाएंगे। क्लास में क्या था कि टीचर उस पर ध्यान देता था और उसको नोटिस करता था। लाइव क्लास में नोटिस ही नहीं कर रहा है टीचर डल स्टूडेंट को, कैसा पढ़ रहा है, नहीं पढ़ रहा है, क्या हो रहा है उसके साथ, नहीं हो रहा है। इसमें बहुत सारे घाटे हैं, स्टूडेंट को घाटे हैं। अब बात आती है अगर अनदर सरकारी स्कूल के, हमारे जो बिहार सरकार के मंत्री हैं और मुख्यमंत्री, माननीय मुख्यमंत्री नीतीश जी हैं, वो दूरदर्शन पे चला रहे हैं लाइव क्लास। हम पूछना चाहते हैं, जो सरकारी स्कूल में बहुत सारे गरीब बच्चे भी पढ़ते हैं, जिनके पास टीवी तक नहीं है, अभी मोबाइल भी नहीं है और टीवी भी नहीं है, वो कैसे पढ़ेंगे सर? आप उसके लिए तो कोई अलग व्यवस्था कर नहीं रहे हैं। आप बता भी नहीं रहे कि स्कूल कब खुलेगा, नहीं खुलेगा, ये सेशन ब्रेक होगा कि नहीं होगा, कुछ नहीं बता रहे हैं। हमारे मानव संसाधन विकास मंत्रालय के मंत्री बोल रहे हैं कि पंद्रह अगस्त के बाद खुलेगा। इंटरव्यू में गए, बोले पंद्रह अगस्त के बाद खुलेगा, लेकिन ये भी कोई कंफर्म नहीं है कि पंद्रह अगस्त के बाद खुलेगा। सिर्फ वो ऐसे ही बोल दिए। कब तक इंतज़ार होगा?